बेहटा गोकुल पुलिस ने 24 घंटे में दो गैंगस्टरों को किया गिरफ्तार, आरोपियों पर पच्चीस हजार का था इनाम। हरदोई के अपर पुलिस अधीक्षक दुर्गेश कुमार सिंह ने बताया कि थाना बेहटा गोकुल पुलिस के द्वारा लगातार अपराधियों पर सख्त कार्रवाई की जा रही है और इसी के तहत लगातार विधानसभा चुनाव के मद्देनजर अपराधियों की गिरफ्तारी की जा रही है। इसी के तहत बेहटा गोकुल पुलिस ने पच्चीस हजार के इनामिया दो अपराधियों को गिरफ्तार किया है। आरोपियों को गिरफ्तार करने के बाद में मामला पंजीकृत करते हुए उन्हें अदालत के समक्ष प्रस्तुत किया गया है, जहां से अदालत के निर्देशानुसार आरोपियों को जेल भेजने की कार्रवाई की गई है। बेहटा गोकुल पुलिस ने दो गैंगस्टरों को गिरफ्तार कर जेल भेजने की कार्रवाई की है। अपर पुलिस अधीक्षक ने बताया कि जनपद के समस्त थाना क्षेत्रों में इस तरीके की कार्रवाई चल रही है। अपर पुलिस अधीक्षक दुर्गेश कुमार सिंह ने बताया कि।
सर क्या 24 घंटे में पुलिस ने इनामी अपराधियों पर कार्रवाई की है?
ये थाना बेहटा गोकुल की पुलिस ने 24 घंटे में दो इनामिया अपराधियों को गिरफ्तार किया है और दोनों पे 25-25 हजार रुपए का पूर्व से इनामी घोषित था। इन पे गैंगस्टर एक्ट का अभियोग लोनार थाने पे पंजीकृत था।